हेलो, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Neev Institute के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी अच्छे होंगे। ये class है साइकोलॉजी की और इस साइकोलॉजी की class में आज हम डिस्कस करने वाले हैं MCQ क्वेश्चंस को। ये वो MCQ क्वेश्चंस हैं जो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर से उठाए गए हैं। तो चलिए आज की जो हमारी class है उसे स्टार्ट करते हैं। class को स्टार्ट करने से पहले छोटी सी इंफॉर्मेशन है जो मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ, उसके बाद जो है हम अपनी class को स्टार्ट करते हैं। आप सभी जानते हो Neev Institute के द्वारा HP TET का एक बैच चलाया जा रहा है और उन सभी स्टूडेंट को मैं बता दूं जिन्होंने इस बैच को ज्वाइन नहीं किया है उन्हें क्या करना है, उन्हें सिंपली जो है वो गूगल प्ले स्टोर पे जाना है, वहां पे जाके Neev Institute की जो एप्लीकेशन है उसे सर्च करके इंस्टॉल करना है। जब आप इस एप्लीकेशन को जो है वो इंस्टॉल कर लोगे तो मैं यहाँ नंबर लिख रही हूँ 9459802085। इस नंबर पर जो है आपको कॉल करनी होगी। इस नंबर पर कॉल करने के बाद आपको जो है वो बैच में एनरोल कर लिया जाएगा। ये जो बैच स्टार्ट हुआ है इसके कुछ बेनिफिट्स हैं, जैसे कि स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको वन वीक का डेमो फ्री दिया जाएगा, डेली क्लासेस होंगी, वीकली टेस्ट होंगे और डाउट सेशन भी यहाँ पे रखे जाते हैं। जो मोस्ट इंपॉर्टेंट बात यहाँ सामने आती है वो ये है कि इस ये जो बैच स्टार्ट हुआ है इसकी इसका जो फी स्ट्रक्चर है वो कितना रखा गया है। अगर मैं फ़ी की बात करूं तो यहाँ फ़ी रखी गई है वन ट्रिपल नाइन, यानी कि दो हज़ार रुपये में यहाँ पर आपको जो है HP TET का एक फुल कोर्स, फुल बैच जो है वो देखने को मिलेगा। इसके साथ ही एक और इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि twenty percent discount for BPL student. जो बच्चे बीपीएल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनके लिए यहाँ पर जो है वो जो हमारा फीस स्ट्रक्चर है उसमें से ट्वेंटी परसेंट जो है वो लेस कर दिया जाएगा। तो ये सारी बात होगी हमारे बैच से रिलेटेड और साथ में इसके फीस स्ट्रक्चर से रिलेटेड। तो चलिए आज की जो हमारा आ, class है, सेशन है, उसे जो है वो स्टार्ट करते हैं। स्क्रीन पे आपको फर्स्ट क्वेश्चन दिख रहा होगा। मैं आशा करती हूँ कि जिस तरह से आ, स्क्रीन पे वन बाय वन क्वेश्चन आते रहेंगे आप भी उसी तरह साथ साथ में इनको सॉल्व करने का जो प्रयास है वो करते होंगे। क्वेश्चन नंबर वन है यहाँ पे, सृजनात्मक को किस रूप में परिभाषित नहीं किया जा सकता। ध्यान दीजिएगा यहाँ पे बोला गया है नहीं किया जा सकता, ठीक है, यानी जो क्रिएटिविटी है उसे किस रूप में परिभाषित नहीं किया जा सकता। ऑप्शन वन है यहाँ पे मौलिकता, ऑप्शन बी है नवीनता, ऑप्शन सी है अपसारी, ऑप्शन डी है अभिसारी चिंतन। तो क्रिएटिविटी होती है, यानी कि क्रिएटिविटी में क्या नहीं होता है, मौलिकता उसमें पाई जाती है, नवीनता उसमें पाई जाती है, अपसारी चिंतन भी उसमें होता है, लेकिन कौन सा नहीं होता है, अभिसारी चिंतन जो है यानी कन्वर्जेंट थिंकिंग जो है वो क्रिएटिविटी में नहीं होती है। यानी कि जो आपके पास अभिसारी चिंतन है, जो कन्वर्जेंट थिंकिंग है वो जो है आपके पास रिलेट करती है इंटेलिजेंस के साथ, यानी बुद्धि के साथ जो है वो रिलेट करती है। जबकि अपसारी चिंतन यानी कि डाइवर्जेंट थिंकिंग जो होती है आपकी क्रिएटिविटी के साथ रिलेट करती है। तो यहाँ जो सही ऑप्शन है यानी जो नहीं पूछा है उसके अकॉर्डिंग जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि अभिसारी चिंतन। अभिसारी चिंतन आपका रिलेट करता है बुद्धि के साथ में। क्वेश्चन नंबर टू है, कौन विशिष्ट बालक नहीं है? ऑप्शन नंबर ए है प्रतिभाशाली बालक, ऑप्शन टू है मंदबुद्धि बालक, ऑप्शन थ्री है दृष्टिकोण युक्त बालक, ऑप्शन फोर है अल्पसंख्यक बालक। तो कौन से बच्चे को हम ये नहीं कहेंगे कि वो विशिष्ट बालक नहीं है? अब देखिए, विशिष्ट बालक जो है वो कौन हो सकते हैं? जिनका आईक्यू जो है 140 प्लस हो, ठीक है, मतलब जो गिफ्टेड हो वो भी आपके पास विशिष्ट हो सकते हैं, या फिर जो बैकवर्ड हो वो भी विशिष्ट आपके पास कहलाए जा सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बोला है कौन नहीं है, तो जो नहीं है उस पे आपको ज्यादा ध्यान देना है और इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि लास्ट जो आपके पास ऑप्शन है अल्पसंख्यक बालक जो हैं वो आपके पास विशिष्ट बालक नहीं होंगे। बाकी ये जो तीनों ऑप्शन है ये विशिष्ट बालक के अंडर जो है वो आ जाते हैं। अल्पसंख्यक बालक कौन से होते हैं? माइनॉरिटी चाइल्ड होते हैं, चिल्ड्रन होते हैं, ठीक है, जो किसी न किसी वजह से जो है वो शिक्षा से या अन्य सुविधाओं से वंचित रह जाते हैं, ठीक है, उनको विशिष्ट की कैटेगरी में हम नहीं लेके आते। तो यहाँ पर जो हमारे पास सही ऑप्शन होगा वो होगा ऑप्शन नंबर फोर। और इसी के साथ जो है नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर थ्री, शिक्षा मनोविज्ञान के की प्रथम प्रयोगशाला का निर्माण किया गया, किसके द्वारा किया गया? अब बहुत सारे बच्चे जो है यहाँ पे कंफ्यूज होंगे कि आपने ये भी पढ़ा होगा कि मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला किसके द्वारा जो है वो स्थापित की गई थी, ठीक है। तो इन दोनों क्वेश्चन में कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे पूछा गया है शिक्षा मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला। ऑप्शन नंबर ए है जॉन ड्यूबी, ऑप्शन टू है वॉटसन, ऑप्शन थ्री है विलियम वुंट, ऑप्शन फोर है यहाँ पे थॉर्नडाइक, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा, आई होप आपने सही आंसर टिक किया होगा। यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर थ्री है इसका सही आंसर होगा क्वेश्चन सॉरी ऑप्शन नंबर वन, यानी कि जॉन ड्यूबी। शिक्षा मनोविज्ञान की प्रथम प्रयोगशाला जो थी वो किसके द्वारा स्थापित की गई थी? जॉन ड्यूवी के द्वारा, शिकागो में, जो कि यूएसए में है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option number one. William Wundt के द्वारा क्या किया गया था? मनोविज्ञान की जो प्रथम प्रयोगशाला थी वो जो थी आपकी लिप्जिंग जर्मनी के अंदर जो थी वो स्थापित की गई थी। तो यहाँ पे शिक्षा मनोविज्ञान के बारे में जो था वो पूछा गया था।
क्वेश्चन नंबर फोर है, युंग ने मनोवैज्ञानिक दृष्टि से व्यक्तियों को कितने भागों में बांटा है? तो जब मैंने युंग की आपके पास थ्योरी पढ़ाई थी, आपको थ्योरी पढ़ाई थी, तो उसमें मैंने आपको बताया था कि कितने भागों में उन्होंने जो है वो पर्सनैलिटी को जो है वो बांटा है। ठीक है, ऑप्शन ए है वन, ऑप्शन टू है टू, ऑप्शन थ्री है थ्री, ऑप्शन फोर है फोर। तो यहाँ पे युंग के द्वारा जो है वो व्यक्तियों को कितने भागों में बांटा गया है? दो भागों में, यानी ऑप्शन नंबर टू जो है यहाँ करेक्ट हो जाएगा, एक्सट्रोवर्ट और इंट्रोवर्ट के रूप में। उसी तरह से हमारे पास क्वेश्चन नंबर फाइव है, पैवलव व स्किनर निम्न में से किससे संबंधित हैं? ऑप्शन नंबर ए है संरचनावाद, ऑप्शन बी है प्रकार्यवाद, ऑप्शन सी है व्यवहारवाद और, और ऑप्शन डी है गेस्टाल्टवाद। तो ये जो पैवलव और स्किनर है ये किससे रिलेटेड है? ये व्यवहारवाद यानी बिहेवियरिज्म से रिलेटेड है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो सही आंसर होगा वो होगा आपके पास ऑप्शन नंबर सी, यानी कि व्यवहारवाद। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, अंतर्दृष्टि द्वारा अधिगम का प्रतिपादन किया गया, यानी आपके पास जो इंसाइट थ्योरी है, लर्निंग की जो इंसाइट थ्योरी है, इसका प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया है? गेस्टाल्टवाद के द्वारा, संयोजनवाद के द्वारा, संरचनावादी के द्वारा या व्यवहारवादी के द्वारा। तो अंतर्दृष्टि यानी इंसाइट जो थ्योरी मैंने आपको पढ़ाई थी वो किसके द्वारा दी गई थी? कोहलर के द्वारा जो थी वो थ्योरी दी गई थी। और कोहलर जो है वो किसके अंदर आते हैं, यानी आ, आ, कौन से जो आपके पास यहाँ पे चार ऑप्शन दिए हैं ये किनके अं, अंदर जो है वो आते हैं, वो आते हैं गेस्टाल्टवाद के अंदर। तो यहाँ क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही आंसर जो होगा वो होगा ऑप्शन नंबर वन यानी गेस्टाल्टवाद। इसी तरह से हमारे पास क्वेश्चन नंबर सेवन है, आहा अनुभव किससे किस सिद्धांत से संबंधित है? ठीक है, जो आहा एक्सपीरियंस है वो किससे रिलेटेड है? ऑप्शन नंबर ए है स्किनर, ऑप्शन नंबर बी है कोहलर, ऑप्शन सी है पेबलब, ऑप्शन डी है टोलमैन। तो जो आहा अनुभव होता है ये ये किस तरह से आता है? ये जिस तरह से हमने इनसाइट थ्योरी में पढ़ा था कि इनसाइट थ्योरी में आपके पास किसी प्रॉब्लम का जो सोल्यूशन है वो सडन आता है। ठीक है, आपके पास सडन सोल्यूशन आता है और जब वो सोल्यूशन आता है तो आपको किस तरह का एक्सपीरियंस होता है, आहा अनुभव होता है। ठीक है, तो वो किससे रिलेट था? वो था कोहलर से रिलेटेड। तो यहाँ क्वेश्चन नंबर सेवन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि कोहलर। क्वेश्चन नंबर एट है, परिपक्वता जिसका दूसरा नाम है, यानी परिपक्वता का दूसरा नाम क्या हो सकता है? ऑप्शन नंबर ए है क्षमता का विकास, ऑप्शन बी है बढ़ती आयु, ऑप्शन सी है शारीरिक विकास, या फिर ऑप्शन डी है अधिगम का पूरा होना। तो मैच्योरिटी यानी परिपक्वता का दूसरा नाम यहाँ जो सही, जो सटीक आंसर यहाँ सही बैठेगा या फिर जो बोर्ड के द्वारा उठाया गया है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी कि क्षमता का विकास होना, यानी डेवलपमेंट ऑफ कैपेसिटी। ये है आपके पास परिपक्वता का दूसरा नाम।
सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है हमारे पास, लॉ ऑफ रिसेंसी किससे संबंधित है? यानी जो अभ्यास का नियम है वो किससे संबंधित है, कौन सी थ्योरी से रिलेट करता है? ऑप्शन नंबर ए है प्रयास एवं त्रुटि से, ऑप्शन बी है अंतर्दृष्टि के सिद्धांत से, ऑप्शन सी है अनुक्रिया उद्दीपन सिद्धांत से, ऑप्शन डी है क्षेत्र सिद्धांत से। तो ये जो लॉ ऑफ रिसेंसी है ये आप सभी जानते हो कौन सी थ्योरी से रिलेट करता है, यानी आपका प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत से। ऑप्शन नंबर ए जो है वो क्वेश्चन नंबर नाइन का यहाँ पे सही हो जाएगा। यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी प्रयास एवं त्रुटि के सिद्धांत से। उसी तरह से क्वेश्चन नंबर टेन है, आज के लिए लास्ट क्वेश्चन है, व्यक्तित्व को शारीरिक व्यक्तित्व को शारीरिक संरचना के आधार पर क्रेशमर ने कितने भागों में वर्गीकृत किया है? जिस तरह से युंग ने दो भागों में वर्गीकृत किया था, उसी तरह क्रेशमर हमारे पास साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने पर्सनैलिटी को जो है या व्यक्ति की शारीरिक संरचना जो है उसको कितने आधार में जो है वो वर्गीकृत किया है। ऑप्शन नंबर ए है एक, ऑप्शन नंबर दो है दो, ऑप्शन नंबर तीन है तीन और ऑप्शन नंबर चार है चार। तो जो क्रेशमर के द्वारा जो वर्गीकृत किया गया है वो किया गया है आपके पास चार भागों में, यानी क्वेश्चन नंबर टेन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, चार भागों में। और ये चार भाग भी आपको पता होने चाहिए। ये चार भाग कौन कौन से थे? आ, मैंने बताया था आपको, अस्थेटिक था, आई थिंक अस्थेटिक था, एथलेटिक था और एक पिकनिक था और एक डिस्प्लास्टिक था। ठीक है, डिस्प्लास्टिक में सॉरी जो पिकनिक वाले थे उसमें कौन से व्यक्ति आते थे? जो फैटी लोग होते हैं वो आते थे पिकनिक में। अस्थेटिक में कौन से आते थे? जो लंबे और थिन थे वो अस्थेटिक में आते थे। एथलेटिक में कौन से आते थे? जिनकी मतलब ठीक ठाक बॉडी होती थी वो आते थे एथलेटिक में। और डिस्प्लास्टिक में ये जो ऊपर वाले तीन थे, पिकनिक, अस्थेटिक और एथलेटिक, इन तीनों का मिक्सचर ही जो मिक्सचर था वो ही डिस्प्लास्टिक में आता था। तो ये चार पार्ट में जो था वो क्रेशमर के द्वारा इनको जो व्यक्ति की संरचना थी, शारीरिक संरचना थी, उसको वर्गीकृत जो था वो किया गया था। आई होप ये सेशन जो है वो आपको अच्छा लगा होगा और इसी तरह के MCQ जो है हम लेके आते रहेंगे और इसी तरह से आपकी प्रैक्टिस जो है वो अच्छी होती जाएगी दिन प्रतिदिन कि किस तरह से जो है वो क्वेश्चंस को सॉल्व किया जाता है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.